Hello friends, welcome back to my channel JSSC WALLAH। दोस्तों आज का क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, fullform है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखिएगा तो पता चलेगा काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्म है ना कि jssc cgl में ही आप जितने भी एग्जाम देने जा रहे हैं अभी है उसका उसमें एक क्वेश्चन फिक्स यहाँ से देखने को मिलेगा fullform से रिलेटेड, ठीक है। fullform देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में एग्जाम में, ठीक है। और इससे रिलेटेड अदर पॉइंट भी देख लेंगे जो fullform से रिलेटेड क्या क्या इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट होगा, यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि बेल बटन दबा कर रखिएगा तब जैसे भी वीडियो डाले नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच जाएगा और आप इस वीडियो को देख सकिएगा और वंचित नहीं रह पाइएगा और आपका सिलेक्शन एग्जाम में होने का चांसेस ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए फिर देखते हैं हम लोग fullform. इस बार सीजीएल पार करना है, अभी नहीं तो कभी नहीं। जी हाँ दोस्तों। और दोस्तों आप लोग से एक रिक्वेस्ट होगा कि अभी जो पेड कोर्स जो चल रहा है बहुत जगह कि ऑफर चल रहा है इतना इतना दिनों के लिए, ये सबसे बचिए आप लोग, ग्रेजुएट का स्टूडेंट है तो बुड़बक वाले काम मत कीजिए, ठीक है। ये सब इन लोगों का काम ही है, ऑफर लाते लाते रहेगा और वही चीज़ करवाता है बार बार, ठीक है। इसलिए अभी अपने इतना तो पढ़ ही लिए होंगे आप लोग, आराम से जाइए, सिलेबस निकाल, टॉपिक निकालिए और रिविजन कीजिए। कहीं से क्वेश्चन लगाना है तो अब क्लास लेने से क्या फ़ायदा, यूट्यूबर लोग का देखते ही होंगे आप लोग की कोर्स निकाल रहा है ये कोर्स तो वो कोर्स, अब सेम चीज़ सेम क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग दो साल से लिखा यही तो यही कर रहा है, ठीक है, कोर्स निकाल रहा है, दो साल से यही चीज़ कर रहा है। जैसे एग्जाम डेट आता है शुरू हो जाते हैं लोग नौटंकी, दुर्गा पूजा ऑफर, छठ पूजा ऑफर, अब जाएगा क्रिसमस पूजा ऑफर, वही सब चलता है, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसलिए समझदारी समझिए और पैसा बचाइए, फालतू खर्चा करने से कोई फायदा नहीं है। ऐसा नहीं जो उन लोग करवा रहा ऑफर से तो आप लोग को सिलेक्शन करवाइए देगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, उन लोग बस चुतिया बनाने का काम करता है, कुछ नहीं, ठीक है दोस्तों। चलिए और इस चैनल से जुड़िए, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिलेगा, इसमें कोई पैसा वैसा ऑफर ऑफर का सिस्टम नहीं है। यहाँ पे जुड़िएगा तो अगर आपके फ़ायदा, नहीं जुड़िएगा तो आप ही को घाटा है, ज़्यादा कुछ बोलने वाली बात है नहीं, ठीक है। और यहाँ पे JSSC J JSSC WALLAH करके एक टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, उस पर जुड़ जाइएगा, jssc WALLAH, या तो लिंक डिस्क्रिप्शन दे देंगे इसका टेलीग्राम चैनल का, उसमें जुड़िएगा, हर चीज़ का अपडेट देते रहते हैं या फिर पीडीएफ प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। चलिए फिर करते हैं हम लोग क्लास को स्टार्ट, बिना किसी देरी किए हुए। आप लोग सीट बेल्ट बांध लीजिए, शुरू करते हैं, दस बारह मिनट के वीडियो होने वाला है, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों, चलिए fullform है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारे एग्जाम के लिए। बताइए बिम्स्टेक का fullform क्या होगा, एग्जाम पूछेगा तो Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Corporation. दोस्तों हिंदी और इंग्लिश में एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं, fullform ऐसे ही आता है, ठीक है, इसलिए इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी में आप समझ जाइएगा, इतना कोई बड़ी बात नहीं है, ग्रेजुएट का स्टूडेंट इतना कर सकते हैं। BIMSTEC Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Corporation, ठीक है। ये स्टार्ट कब किया गया था, छः जून छः जून उन्नीस सौ संतानवे, डेट आपको याद रखना उन्नीस सौ संतानवे, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर जो है ढाका बांग्लादेश में इसका हेडक्वार्टर है कि बिम्स्टेक का। और इसका कितना टोटल सात मेंबर कंट्री है। सात मेंबर कंट्री कौन कौन है, देखिए यहाँ से याद रखिए, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात, आदि भूल जाइएगा तो इसको काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। टोटल सात, इसका मतलब सात देश यहाँ है इस पर, ठीक है। कौन कौन है, बांग्लादेश, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। जैसे बीबी से बांग्लादेश, भूटान, आई से इंडिया, म्यांमार चार, श्रीलंका पाँच, थाईलैंड पाँच, छः और एक श्रीलंका भी आ जाता है, ठीक है, एक्स्ट्रा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या बोले, Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka, Thailand, total सात है, ठीक है। EVM electronic voting machine, full form पूछ देगा ईवीएम का। क्वेश्चन बना हुआ है ईवीएम कब स्टार्ट हुआ था पहली बार इंडिया में, तो उन्नीस सौ बिरासी में, ठीक है। कहाँ उन्नीस सौ बिरासी में स्टार्ट हुआ था, कहाँ पे, कौन सा स्टेट में, तो केरला में, ठीक है। ईवीएम उन्नीस सौ बिरासी केरला में स्टार्ट किया गया था। वीवीपैट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, एंड रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है। Voter verified paper audit trail, क्या है, voter verified paper audit trial, ये क्या है, वीवीपैट का fullform है। नोटा इंपॉर्टेंट है ये, ये आरआरबी जेई के एग्जाम में आ चुका था ये क्वेश्चन, ठीक है। एनटीपीसी में भी क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। क्या पूछा था, नन ऑफ the above, तो fullform तो पता ही। ये पूछा था कि इंडिया में नोटा लाया कब गया था, सो क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। तो आपको ये डेट याद रखना दो हज़ार नौ में। NOTA, NOTA, no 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 आदर, नोटा नो मतलब नो आ रहा है यहाँ पे, तो दो हज़ार नौ आपको याद रखना, ठीक है। एनडीए और यूपीए, आपको पता ही होगा एनडीए गवर्नमेंट यूपीए गवर्नमेंट, ठीक है। NDA national democratic alliance, NDA मतलब नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस जो कि बीजेपी गवर्नमेंट सब जो एनडीए गवर्नमेंट कहलाता है, ठीक है। ये कब स्टार्ट किया गया था ये, तो आपको पता होना चाहिए। एनडीए जो था उन्नीस सौ अंठानवे में, ठीक है। और यूपीए यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस उन्नीस सौ कब हुआ था, दो हज़ार कब, दो हज़ार चार में, ठीक है। यूपीए दो हज़ार चार में, एनडीए उन्नीस सौ अंठानवे में। fullform देख लीजिए, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, और यूपीए का क्या है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, ठीक है। पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कब, उन्नीस सौ बानवे, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप उन्नीस सौ बानवे, पीपीपी। आर ओ आर ओ, यहाँ एक कंप्यूटर में fullform पूछ जाता है ये वाला R O R O, roll on roll off, पहले ऑन आएगा फिर ऑफ आएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, roll on roll off. I P P B, I double P B, Indian post payment bank. N R C national register of citizenship, full form important है ये सब। एज ए स्टूडेंट ये चीज़ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और फिर एज ए स्टूडेंट आपको याद रखना ही चाहिए, ठीक है। चलिए NRC national register of citizenship, MOU जो होता है, एमओयू साइन किया इंडिया बांग्लादेश इंडिया श्रीलंका ऐसे करने होता है, इसका मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू का fullform होता है। ओडीएफ ओपन डेफिकेशन फ्री, क्या है, open defecation free ODF. NGT national green tribunal, क्या है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी, ठीक है। ये कब एनजीटी स्टार्ट किया गया था, दो हज़ार दस में। कब, दो हज़ार दस में। अभी कौन है, आदर्श गोयल जी इसका चेयरमैन है एनजीटी का। NFRA N E F R A national financial reporting authority, क्या है, नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी। सफर, इस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में आपका कि सफर का fullform बताइए क्या है, system of air quality and weather forecasting, क्या है, सिस्टम ऑफ सिफर, सफर, system of air quality and weather forecasting, क्या है, system of air quality and weather forecasting, सफर का full form. NCRTC national NRC, NCR जानते होंगे, NCR region, national capital region transport corporation, NCR तो पता ही होगा, नेशनल कैपिटल रीजन, उसके बाद टीसी का ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन, इसका fullform है।
चलिए आगे देखते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों ये ये fullform आपको देख के बहुत जरूरी देख के जाना, ठीक है। क्वेश्चन यहीं से बन, बनने वाला fullform से क्वेश्चन जो आएगा सो इससे बाहर नहीं पूछेगा, ठीक है। काफ़ी इसमें कवर करवा दे रहे हैं। E F R R O, E foreigner regional registration office, इतना डेप्थ नहीं पूछेगा। दर्पण का फुल पूछ सकता है, digital advancement of rural post office for new India, क्या है? Digital Darpan, digital advancement of rural post office for new India. RERA, R E R A, real estate regulatory authority, real estate regulatory authority RERA का fullform. लाइफ फाई इंपॉर्टेंट है, लाइट फाइडेलिटी और वाईफाई का बताइए कमेंट करके वाईफाई का क्या होता है, ठीक है। एल I F I का बता दिया, लाइट फाइडेलिटी। चलिए Spoorthi, smart bright operation optimization and real time information. Sparsh, scholarship for promotion of aptitude and research in STEMs as a hobby, scholarship for promotion of aptitude and research in STEMs as a hobby. साथी का fullform इंपॉर्टेंट एग्जाम में आया हुआ है साथी वाला, चलिए बताइए साथी का। सस्टेनेबल एंड एसिलरेटेड क्या है साथी का, यहाँ पूछ देगा, ऐसे दे देगा कि साथी में ए स्टैंड फॉर क्या, इस तरह क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। सीजीएल में आपका साथी में A stand for what, S stand for what, T stand for what, इस तरह क्वेश्चन पूछ देगा, ठीक है। तो साथी में सस्टेनेबल एंड एसिलरेटेड क्या है, sustainable and accelerated adaptation of efficient textile technology to help small industry. बस सस्टेनेबल एंड एसिलरेटेड आपको याद रखना है। I C I can international campaigns to abolish nuclear weapons, GST goods and service tax network, VVPAT तो हो गया है। GST goods goods and service tax, GST day कब मनाया जाता है? एक जुलाई। कब स्टार्ट किया गया था जीएसटी सिस्टम? 2017, डेट आपको याद रखना है, ठीक है। एक जुलाई को जीएसटी डे मनाया जाता है। सात, sustainable action for transforming human capital, क्या है? Sustainable action for transforming human capital सात। भीम का fullform को याद रखना, भारत इंटरफेस फॉर मनी, क्या है? इंपॉर्टेंट है ये, भारत इंटरफेस फॉर मनी, क्या है? भारत इंटरफेस फॉर मनी कब लॉन्च किया गया था भीम ऐप? तो 2016 में। कब? भीम ऐप 2016 में, Bharat interface for money. Ujjwal Uday, Ujjwal discom assurance Yojana, Uday Ujjwal discom assurance Yojana. Udan का fullform पता ही होगा, उड़े देश के आम ना, आम नागरिक। Ujala, Unnat Jyoti for affordable LED for all, Unnat Jyoti for affordable LED for all. Mudra important है, micro unit development and refinance agency. Mudra का fullform क्या है? Micro agency unit development and refinance agency 2015 में लागू किया गया था मुद्रा, ठीक है। चलिए अमृत बताइए, अमृत का क्या होगा? Atal mission for rejuvenation important है, fullform देख लीजिएगा।
Atal mission for rejuvenations and urban transforming, Atal mission for rejuvenation and urban transforming formation. Hriday, heritage city development and augmentation, heritage city development and augmentation, ठीक है, heritage city development and augmentation इसका fullform है। I S S I S I S Islamic State in Iraq and Al Hum Syria. NITI, national institution transforming India, NITI Aayog बना था ना, ठीक है, कब? एक जनवरी 2015, ठीक है, नीति आयोग। इसका जो होता है चीफ वो प्रधानमंत्री होता है, जो कि मोदी जी हैं अभी, ठीक है। चलिए, ट्राई का fullform क्वेश्चन आया हुआ है, telecom regulatory authority of India. I R D A insurance regulatory development authority. UIDAI unique identification authority of India, unique identification authority of India. VAT value added tax. NOTA none of the above, कब? 2009 में। I M P S important है, immediate payment service. I I M P S मतलब immediate payment service, immediate payment service, दो बार बोलिए याद हो जाएगा यहाँ पे। R T G S real time gross settlement, real time gross settlement R T G S. N E F T national electronic fund transfer, ये सब इंपॉर्टेंट, तीनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I M P S, R T G S, N F T. I M P S में immediate payment service, real time gross settlement, national education fund transfer N E F T का, ठीक है। I F C code आप लोग पढ़े होंगे, I F S C code, Indian financial system code. Account number खुलवाते तो I F C code मांगता है ना वहाँ पे, I F C देखिए फॉर्म और भरते होंगे तो पेमेंट करते होंगे जब, तो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड क्या है? Indian financial system code. AMRUT, Atal mission for rejuvenation and urban transformation, ये हो चुका है। O R O P one rank one pension, O R O P का वन रैंक वन पेंशन। चलिए आपका बताइए, आम आदमी पार्टी, I R C T important है। Indian railway catering and tourism corporation, ASHA accredit, ASHA important है full form, accredited social health activist, ASHA accredited social health activist. COBRA, COBRA का full form commando battalion for resolute action, commando battalion for resolute action, COBRA. MNREGA, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, important है ये, कई बार आ चुका है ये, पहले नरेगा से मनरेगा हो गया। I M E I international mobile equipment identity. SEBI का full form security and exchange board of India, SEBI input D R D O, defence research and development organisation, N D B national development bank, C I C central information commission, C N G compressed natural gas, D T H direct to home.
NRI non resident Indian, FCNR foreign currency non resident account, CRR cash reserve ratio important है ये, सीआरआर कितना है अभी कैश रिजर्व रेशियो, तो 4.50%, ठीक है। सीआरआर रेशियो कितना, cash reserve ratio 4.40%, 4.50%। Statutory liquidity ratio SLR का fullform होता है, इंपॉर्टेंट है, ये कितना होता है अभी 18% है, ठीक है, कितना है 18% है एसएलआर 18 और कैश रिजर्व रेशियो चार पॉइंट साढ़े चार परसेंट, साढ़े चार percent C R R, S L R अठारह परसेंट जो कि statutory liquidity ratio, marginal standing facility M S F, L F liquidity adjustment facility, I P O initial public offering I P O, N P A non performing asset question आया हुआ है ये, U P I unified payment interface, unified payment interface. तो चलिए दोस्तों, लगभग हम लोग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कर लिए fullform, तो ज़रूर देखिएगा, एक बार नहीं इसको दो बार जरूर देखिएगा, ठीक है, एक बार में याद नहीं रहेगा, दो बार में याद देखिए, और ये क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, यहाँ से देख लीजिएगा आप लोग, ठीक। चलिए I hope कि आप लोग क्लियर हो गया होगा। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए अकॉर्डिंग टू सिलेबस jssc cgl का हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। और रामबाण क्लास चल रहा है, 4 क्लास तो हो गया, jharkhandgk भी, झारखंड हिस्ट्री चल रहा था, धीरे धीरे पूरा कंप्लीट करेंगे। प्रीवियस ईयर jharkhandgk जनरल साइंस, न्यूमेरिकल, कंप्यूटर सारा कंप्लीट करेंगे एक एक करके, ठीक है। हमारे चैनल से जुड़िए और एंजॉय कीजिए और अपना सिलेक्शन पक्का कीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।